आसर और मौका अगर मिल जाए तो समझ लेना समय और समझ दोनों मिल गया हैं आसर और मौका एक ही सिक्के के पहलू हैं आसर मिलते ही मौका का फाइदा उठाना चाहिए मौका मिलते ही आसर की तलास करना चाहिए क्योंकि मौके और आसर कभी कभी मिलते हैं हलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपकी चैनल काबिल बना दो 20 सिवीवी कलेम लड़ने हैं से रिंग हम आउसर की तलास करते हैं अर्थात समय की इन्तियार करते हैं कि कब उस्ब आउसर आएगा तब हम मन से पढ़ाई करेंगे जब आउसर मिलेगा तब बिजनस शुरू करेंगे जब आउसर मिलेगा तब खुसिया मिलेंगी न जाने ये सुब आउसर कब आएगा आखिर कब तक हम अपने सुब आउसर की दिन तियार करेंगे दोस्तों मेरे कहने का मतलब बस इतना सा है ये आउसर कब आएगा जब हम वो सारे काम सुरू करेंगे जो हम करना चाते हैं वो उसर कब आएगा यह उसर तब आएगा जो हम खुद चाहेंगे जी हाँ दोस्तों जो हम खुद चाहेंगे और खुद से लगन से उसे करना चाहेंगे औसर के इन्तियार करने वाले लोग इस औसर में रह जाते हैं कि एक दिन औसर जरूर आएगा अर्थात औसर मिलते ही मौकर का फाइदा जरूर उठाएं और अपने कार में सफल बनाएं क्योंकि उपर वाला बार-बार मौका नहीं देता है दोस्तों अगर मौका मिले तो उसका पाइदा उठाना और जिद्दी को सफल बनाना इतना कहेंगे जिन्दगी में अवसर की तलास ना करो मौका मिले तो उसे बरबाद ना करो क्या पता का जिम्दगी किस मोर पर बदल जाए इसलिए मौका मिले तो आउसर का इंतिजार ना करो अब समय है यनि आउसर है कि आप अपने जिन्दी को बदलने की कब तक बैठे रहेंगे योई चुप चाप जिन्दगी ऐसे उदास रहेगी आगे बढ़ो दुनिया को देखो सुरह निकलाया है समय बदलने वाला है कुछ करना भी बाकी है जिन्दगी बहुत लंबी है वक्त कब बदल जाएगा वक्त कितनी लंबी है पता नहीं चलेगा उपर वाला मौका सब को देता है कभी खुशी कभी गम सबको मिलता है जिन्दगी बस अउसर की तलास करती है दोस्तों मिल जाए